Hello everyone welcome to our new vlog. तो मैं आ चुकी हूँ फिर से अपने किचन में। मैं तो कभी सोचती हूँ कि अपने चैनल का मैं नाम रख लूँ खुशबू किचन में। तो फ्रेंड, ये मैं कर रही हूँ चिकन फ्राई, क्योंकि मैं बता दूँ, क्योंकि आज जो है मेरे घर में मेरी अम्मी, मेरे पापा, मेरे भैया, मेरे भाभी, मेरे नंद नंदोई, सब कोई का जो है आज मेरे घर पे दावत है। क्योंकि करीब दो साल के बाद जो है मेरी भाभी जाने वाली थी अपना मायके, जो कि कर्नाटका में है। ओके तो इस वजह से मैंने क्या किया, मैं चलो उन लोगों को दावत दे देती हूँ। तो और दो दिन के बाद रमज़ान भी शुरू होने वाला था फ्रेंड तो मैं करी दी दावत। तो ये जो है देखिए मेरा चिकन जो है वो रेडी हो चुका है फ्रेंड, और यहाँ पे बिरयानी का चावल भी मेरा लगभग हो चुका था। और मेरा चिकन देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे तरीके से फ्राई हो चुका था। और मैं लग गई उसे लेयर बाय लेयर जो है चिकन और बिरयानी को, chikenbriyani को बनाने में। और इसमें तो थोड़ा सा टाइम लगता है ना बनने में। तो आप देख सकते हैं मैं लेयर बाय लेयर चिकन का और चावल आलू का मैं लगा रही हूँ। और मैं करीब कम से कम वो खाना जो है मेरा पंद्रह अठारह बीस लोग का तो ज़रूरी पक गया होगा मेरे से, पता नहीं क्यों ज़्यादा ही बन गया था। तो यहाँ मैं अब कलर डाल दी और कलर डालने के बाद मेरा बिरयानी हो गया फुल्ली कंप्लीट। अब मैं बनाने वाली थी chillipaneer, तो मैंने सोचा चलो chikenbriyani के साथ में chillipaneer भी डाल लेती हूँ। और यहाँ पे रहा खीरा और बीट और साथ में कच्चा पापड़, तो ये था सॉरी लीची पापड़। हाँ, तो ये मेरा सलाद कट के रेडी हो चुका था फ्रेंड। और मेरे किचन में उस वक्त आ गए थे हस्बैंड जी, क्योंकि वो उस वक्त चैम्बर से आए थे। तो वो क्या कर रहे थे ना, बहुत सारा खीरा लेकर आए थे, तो वो सभी काट काट कर ना बच्चों को सब में बांट रहे थे। सबको बांटते बांटते पता चला उनके पास सिर्फ बच गया एक, तो वो फिर ये काट के मुझे और ख़ुद जो है खा भी रहे थे और मुझे खिला भी रहे थे। खिला रहे थे मीन्स मैं अपने से ही खा रही थी, बोलने का मतलब है कि वो पहले पहले तो वही टेस्ट के बाद में फिर मैं उठा के खाना शुरू करी थी। तो यहाँ पे गर्मी का जो ऐसे भी टाइम आ चुका है और गर्मी के दिन पे you know जो है खीरा खाना, वो भी नमक लगाकर, वाह कितना टेस्टी लगता है। मेरे घर में मतलब गर्मी के टाइम पे तो हमेशा ऐसे ही खीरा आता रहता है और हम लोग शौक से जो है ऐसे ही खीरा खाते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। तो अब जो है मेरी अम्मी आ चुकी थी, मतलब मेरे फैमिली से सब कोई आ चुका था। तो मेरा बेटा अपनी नानी के साथ यानी अपनी नन्ना के साथ में थोड़ा खेल रहा था, क्योंकि मेरी अम्मी बहुत दिनों के बाद जो है मेरे घर पे आई थी। बहुत दिनों से उनका मतलब आना नहीं हो पा रहा था ना, मैं जा पा रही थी घर पे। और यहाँ पे मेरी बेटी और मेरी नंद की बेटी यानी मेरी भगनी दोनों को देखिए कंगारू बन के उछल रही है। अब बारी आ गया था पनीर का। तो ये पनीर को देखिए पता नहीं किस शेप में था, मुझे <laughs> नहीं समझ में आता, पर मैंने सोचा चलो अब बारी था chillipaneer बनाने का।
तो मैंने सोचा चलो क्यूब में काट मेरे हस्बैंड ने बोला कि नहीं, तुम हमेशा क्यूब में पीस काटती हो। तो आज जो है मैं थोड़ा सा ना यूँ थोड़ा सा लेंथ मतलब लंबा लंबा जो है उसका देखिए पीस काट रहे थे। वो चलो जैसी आपकी मर्ज़ी, कोई बात नहीं। तो वहाँ मेरा पनीर कट चुका था और मैं चली शिमला मिर्च को कट करने के लिए। तो मैं थोड़ा किचन में खड़े खड़े थक सा गई थी तो इसलिए मैं आ गई थी रूम में। और रूम में आराम से बेड पे बैठ के जो बचा कुचा रह गया था उसको मैं काट रही थी। ये देखिए मेरा शिमला मिर्च भी कट हो चुका था और मैं थोड़ा सा जो है प्याज को भी क्यूब में काट रही थी। और यहाँ मेरी बेटी और मेरी भगनी एक दूसरे को यहाँ पे खेल रही थी एक दूसरे के साथ में। मेरी बेटी बहुत कुछ बोल रही थी, <laughs> बहुत ज़्यादा। वो माशाल्लाह से बहुत कैमरे में देखती है ना तो बहुत कुछ बोल और हाँ मैं बता दूँ, यहाँ मेरी अम्मी रिकॉर्ड कर रही थी तो थोड़ा सा कैमरा इधर उधर सा हो गया। तो मेरा यहाँ पे शिमला मिर्च और प्याज कट के रेडी हो चुका था फ्रेंड। तो अब मैं चली इसे बनाने के लिए। तो चलिए आप लोगों को बताते हैं। तो यहाँ मैं चढ़ा दी थी नॉन स्टिक वाला कढ़ाई और मैंने इसमें थोड़ा सा ऑयल डाला और ऑयल डालने के बाद में ये कटा हुआ प्याज को डाल के जो है मैं इसे फ्राई करने वाली थी। तो मैंने फ्राई वाला नहीं लिया था, मैंने फिर डायरेक्ट जो है शिमला मिर्च को ही डाल दिया। और शिमला मिर्च डालने के बाद उसे थोड़ा देर जो है मैंने तेल में अच्छे से फ्राई कर ली, क्योंकि वो थोड़ा हार्ड होता है। प्याज तो थोड़ा सा सॉफ्ट भी होता है, वो थोड़ी देर में सॉफ्ट हो जाता है, बट शिमला मिर्च को थोड़ा सा चलाना पड़ता है। तो वो हो चुका था कंप्लीट। और अब मैं ऑयल में थोड़ा सा आपका जिंजर, गार्लिक और थोड़ा सा ग्रीन चिली को डालकर अच्छे से उसे एक मिनट तक मैं चलाते कि उसका जो भी कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। अब उसके बाद मैं डाल दी उसमें प्याज और वो शिमला मिर्च और उसे भी अच्छे तरीके से मैं चला ली। और चलाते चलाते फिर हो गया, उसमें मैंने डाल दिया चिली सॉस, टमाटो सॉस और साथ में थोड़ा सा सोया सॉस। और अपने देख लीजिएगा, ज़्यादा नहीं डाल दीजिएगा वरना कलर डार्क हो जाएगा। और थोड़ा सा मैंने डाला उसमें विनेगर और फिर उसे अच्छे से चलाते हुए और लास्ट इसमें रह गया था नमक डालना, तो मैं वो भी डाल दी थी। और डालने के बाद अच्छे से चलाकर इसे मैंने मुश्किल से पाँच मिनट तक मैंने उसे मतलब थोड़ा सा you know ढककर थोड़ा सा उसे और सॉफ्ट होने के लिए जो है मैं छोड़ दी थी। और आप देख सकते हैं किचन कितना सारा फैला हुआ, मैं हमेशा पकाने के टाइम किचन काफ़ी फैला सकती हूँ। और यहाँ मेरा बिरयानी रेडी हो चुका था और ये देखिए आप देख सकते हैं कितना अच्छा से वो हल्का सा सॉफ्ट हो गया। और ये मैं पनीर पहले से ही फ्राई करके रखी हुई थी, तो ये मैं पनीर को डाल के और उसे भी अच्छे तरीके से चला था। मैंने पता है ड्राई chillipaneer मैंने सोचा था बनाऊंगी, फिर पता नहीं उस टाइम पे मेरे दिमाग में क्या आया मुझे समझ में नहीं आया और वो मेरे से बन गया एक्चुअली ग्रेवी वाला। अब मैं क्या बताऊँ, ये रहा उसका घोल जो कि कॉर्नफ्लोर और शिमला कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा आ, मैदा उसमें मैंने ऐड किया था। और ये देखिए तो इसका कलर हो गया था बिल्कुल सा वाइट। तो मैंने इसमें बाद में फिर सोया सॉस थोड़ा सा ऐड कर दिया था और थोड़ा सा आ, टमाटो सॉस भी मैंने डाल दिया था। तो यहाँ मेरा ये हो चुका था पक्का रेडी, बहुत टेस्टी बना था वैसे मैं बता दूँ। और अब सब मैं चली सबको खाना देने के लिए। तो यहाँ ये मेरी रही भैया की बेटी क्यूटी सी, इसका नाम है अक्षा और वो अपनी दादी के साथ यानी मेरी अम्मी के साथ में खेल रही थी। और यहाँ मेरे पापा खाना खा रहे थे, मैं सबके साथ नहीं दी थी, वो अलग से उनको मैं खाने। और यहाँ पे मैं दे दी खाना अपने भैया, भाभी, मेरे हस्बैंड जी और मेरा बेटा और मेरा भतीजा आयमन। तो मैंने बोला चलो सबको हाय हेलो करो, तो सब यहाँ पे हाय हेलो कर रहा था। तो यहाँ पे मैंने इन लोगों को खाना लगा दिया था। आप देख सकते हैं बिरयानी है और तक्कड़ है, सलाद है और साथ में आपका chillipaneer है। मैंने पापड़ उस वक्त पे रखा था पर मैं भूल गई थी, मैं थोड़ी देर के बाद ला के दे दी थी। तो यहाँ पे मैं लोगों को खाना खिलाने के बाद में जो है फ्रेंड मैं अपनी अम्मी के साथ बैठ के लास्ट में खाना खा रही थी। और मेरा आदत है मैं जब सबको पहले मतलब खिला देती हूँ उसके बाद ही मैं खाती हूँ। ऐसा नहीं होता मैं सबके साथ बैठ गई या पहले ही मैं खा रही, ऐसा मैं कभी नहीं करती हूँ, कभी भी नहीं। मैं हमेशा सबको खिलाने के बाद ही लास्ट में ही खाती हूँ, चाहे जितना भी टाइम लग जाए उससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता फ्रेंड। तो फ्रेंड मैं अपना ये व्लॉग को इसी यहीं पे ख़त्म करती हूँ। तो फिर मैं आपसे मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।